हेलो गाइस, मेरा नाम है गगन और आप देख रहे हैं GagTech. गाइस, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप अपने SBI का ऑनलाइन बैंकिंग का पासवर्ड भूल गए तो आपको उसको कैसे reset करना है। गाइस, जो स्टेप मैं आज के इस video में फॉलो करूंगा वही आपको फॉलो करने हैं, उसके बाद आपका ऑनलाइन बैंकिंग का पासवर्ड reset हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, video स्टार्ट करते हैं। video स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आप सभी से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले आपने गूगल पे जाना और गूगल पे आप लिखेंगे यहाँ पे SBI online banking, तो आपको SBI की वेबसाइट यहाँ पे नजर आएगी। आपने इस पर क्लिक कर लेना और आपको यहाँ पे इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा पर्सनल बैंकिंग, तो आपने लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करना है। जब आप लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कंटिन्यू टू लॉगिन का बटन देखने के लिए मिलेगा, आपने इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा जहाँ से कि आप यूजुअली हर बार लॉगिन करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों उसी के सामने आपको देखने के लिए मिलेगा न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन और एक्टिव इनएक्टिव का यहाँ पर बटन देखने के लिए नीचे मिलेगा आपको फॉरगेट लॉगिन पासवर्ड। तो आपने दोस्तों फॉरगेट लॉगिन पासवर्ड वाले बटन पे क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो न्यू विंडो खुलेगी, आपने इसको इस प्रकार से ओपन कर लेना है, मैक्सिमम ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको दिखाएगा कि आप किस क्या किस तरीके से आप इसको पासवर्ड को फॉरगॉट करना चाहते हैं। तो फॉरगॉट यूज़र नेम, अगर आप यूज़र नेम भूल गए तो आपको यूज़र नेम सेलेक्ट कर लेना, अगर आप पासवर्ड भूल गए तो पासवर्ड, अगर आप ब्रांच के थ्रू कराना चाहते हैं इसको तो आपने यहाँ से ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना। बट मैं आपको बताऊंगा फॉरगॉट माय लॉगिन पासवर्ड तो ऑनलाइन हम खुद से ही कैसे कर सकते हैं। ये जो मैं स्टेप आपको दिखा रहा हूँ ये मैं अपने कंप्यूटर में करके दिखा रहा हूँ। आप अगर मोबाइल से करेंगे तो आप क्रोम में डेस्कटॉप वाले टैब पर जाके आप यही आपको ऐसा सारा कुछ प्रोसेस देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद आपने नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे हमसे कुछ डिटेल पूछी जाएगी, तो वो डिटेल हमारे पास होनी चाहिए। जो डिटेल यहाँ पे पूछी जाएगी वो हमें यहाँ पे प्रोवाइड यानी कि इसमें एंटर करनी पड़ेगी, जब भी हम अपने पासवर्ड को reset कर सकते हैं। तो मैं एक बार आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे हमें क्या-क्या डिटेल एंटर करनी है जिससे कि आपको समझ आ जाए और आपके पास वो डिटेल होनी चाहिए। सबसे पहले हमें अपनी ऑनलाइन बैंकिंग का जो यूज़र नेम है वो यहाँ पे एंटर करना होगा। तो यूज़र नेम आपको पता होना चाहिए आपका यूज़र नेम क्या है। उसके बाद हमें अकाउंट नंबर अपना एंटर करना पड़ेगा। जो भी हमारा अकाउंट नंबर है उसको हमें यहाँ पे इंटर कर देना है। फिर यहाँ पे ये पूछेगा कि किस कंट्री है, तो हमारी इंडिया से हैं हम, तो हमें इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पे हमसे पूछेगा मोबाइल नंबर, तो जो हमारा SBI banking में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो हमें इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे हमसे डेट ऑफ बर्थ पूछेगा, जो भी हमारी रजिस्टर्ड डेट ऑफ बर्थ है वही हमें यहाँ पे प्रोवाइड करनी है। उसके बाद ये कैप्चा कोड आपको स्क्रीन पे दिखा रहा होगा इस प्रकार से, वो यहाँ पे आपने इंटर करना है। उसके बाद सबमिट वाले बटन पे आपने क्लिक करना है। तो अभी मैं ये सारी डिटेल यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ, उसके बाद आगे का क्या प्रोसेस है मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे जो जो डिटेल मुझसे पूछी गई है वो मैंने सभी एंटर कर दिया। सिक्योरिटी पर्पज़ की वजह से मैंने इसको ब्लर कर दिया है। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे थोड़ा सा कि इस प्रकार से आपको अपनी सारी डिटेल एंटर कर देनी है। उसके बाद आपने सबमिट वाले बटन पर क्लिक करना है।
जब दोस्तों आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी जाएगा, तो वो आपने ओटीपी यहाँ पे एंटर करना है। ओटीपी इंटर करने के बाद दोस्तों आपने कंफर्म वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप कंफर्म ओटीपी वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पे तीन ऑप्शन में दोस्तों आपको पूछेगा कि आप जो अपना पासवर्ड फॉरगॉट कर रहे हैं उसको आप किस ऑप्शन के थ्रू करना चाहेंगे। यूजिंग एटीएम कार्ड डिटेल, यानी कि आपके पास अगर एटीएम कार्ड है तो आप एटीएम कार्ड की डिटेल के थ्रू भी इसको reset कर सकते हैं, या फिर यूजिंग प्रोफाइल पासवर्ड। तो दोस्तों आपको पता होगा ऑनलाइन बैंकिंग में एक हमें प्रोफाइल पासवर्ड बनाया जाता है, जो कि हम कुछ भी चेंजेस करते हैं तो हमें प्रोफाइल पासवर्ड इंटर करना होता है। तो अगर आपको अपना प्रोफाइल पासवर्ड पता है तो आप यूजिंग प्रोफाइल पासवर्ड के थ्रू कर सकते हैं। अगर आप उसको भी भूल गए, आपको वो भी नहीं पता है, तो आपको यूजिंग एटीएम कार्ड डिटेल के थ्रू कर सकते हैं। या फिर आपके पास ये दोनों ऑप्शन नहीं है तो आपको फिर reset your login password with branch activation, इस पर आपने क्लिक करना होगा। तो मैं दोस्तों अभी यहाँ पे यूजिंग एटीएम कार्ड डिटेल के थ्रू करके आपको बताऊंगा। तो एटीएम कार्ड तो सभी के पास होता है, तो एटीएम कार्ड के थ्रू आप करेंगे तो आसानी से आप कर सकते हैं, या फिर आप यूजिंग प्रोफाइल वाले पासवर्ड पे क्लिक करके करेंगे तो भी आप आसानी से कर सकते हैं, बट आपको इसका पासवर्ड पता होना चाहिए। अगर आपको नहीं पता है, आपको डाउट है कि आपको प्रॉपरली याद नहीं है, तो आप एटीएम कार्ड वाली डिटेल पे क्लिक करके सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे दोस्तों आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। जो भी आपका यहाँ पे एटीएम कार्ड होगा, अगर आपने एक ही एटीएम कार्ड ले रखा है तो आपको दिखा देगा, या अगर आपने पहले कोई एटीएम कार्ड लिया है वो अब एक्टिव है या डीएक्टिव है तो यहाँ पे उसकी लिस्ट दिखा रहा होगा। तो मेरा जो अभी एटीएम कार्ड है, जिस जो भी एटीएम कार्ड है मैं उसको सिलेक्ट कर लूँगा, पिछले लास्ट फोर डिजिट मैच करके अपने एटीएम कार्ड से, और उसको सिलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद कन्फर्म का बटन आप देखेंगे, उस पर आपने क्लिक करना है। जैसे आप दोस्तों इस बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके कार्ड की डिटेल्स हो जाएगी, कार्ड नंबर दिखा रहा होगा आपको, और यहाँ पे आपको बोलेगा वैलिड टू एक्सपायरी डेट, यानी कि आपको जो भी मंथ एक्सपायरी डेट होती है वो आपको यहाँ पे इंटर करनी होंगी, कार्ड होल्डर नेम इंटर करना होगा, और जो कार्ड का यानी एटीएम कार्ड का पिन होता है वो आपको इंटर करना होगा। उसके बाद आपने कैप्चा कोड यहाँ पे इंटर करना होगा। तो ये सारी डिटेल आपने जो एटीएम कार्ड की है वो आपसे पूछी जाएंगी और आपने इंटर कर लेना है। उसके बाद आपको प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करना होगा। तो मैं भी अपनी डिटेल इंटर कर लेता हूँ, उसके बाद आगे का प्रोसेस आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कि मैंने अपनी यहाँ पे कार्ड की डिटेल इंटर कर ली है। उसके बाद प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कि ये ऑटोमेटिकली उसने दिखा दिया कि जो आपने कार्ड की डिटेल इंटर करी थी वो बिल्कुल ठीक थी, सही तरीके से प्रोसेस हो गया। और फिर उसके बाद ही ऑटोमेटिकली यहाँ पे हमें पासवर्ड reset करने के लिए न्यू पेज पे ले आया है। तो अब दोस्तों हमें यहाँ पे इंटर न्यू लॉगिन पासवर्ड, यानी कि हमें जो भी पासवर्ड रखना है हम उसको इंटर करेंगे। उसके बाद फिर से हमें वो एक बार दोबारा से रिपीट करना है यहाँ पे। तो अब हम उसका पासवर्ड यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद हम सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारा न्यू पासवर्ड बन जाएगा। तो ये प्रोसेस है दोस्तों आपको फॉलो करना है। तो मैं यहाँ पे अभी अपना पासवर्ड रख लूँगा, उसके बाद आपको दिखा देता हूँ एक बार फाइनली क्या होता है, कैसे ये reset होता है।
तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि your login password has been reset successfully. तो मैंने अपना पासवर्ड को यहाँ पर reset कर लिया और सक्सेसफुली वो reset हो गया है। तो इस प्रकार से दोस्तों आपने अपने ऑनलाइन बैंकिंग का पासवर्ड को reset कर लेना है। तो I hope कि आपको ये प्रोसेस समझ आया होगा और जो कुछ भी आपकी प्रॉब्लम है सॉल्व हो गई होगी। दोस्तों अगर आप इस video में मुझसे और कुछ जानना चाहते हैं तो आप मुझे comment कर सकते हैं। और आपसे दोस्तों अब एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ video को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।